खबर मध्यपर्देश के अनूग पुर्जिले से है जहां थाना भालू माडा छेतर के जमुना कॉलरी बाजार में इस्चित अनुभाव मेडिकल स्टोर में दवा खरीदी करने के लिए पहुचे व्यक्ति के गाड़ी में रखे बीस हजार हुपई की चोड़ी गाड़ी की दिग्गी तोड़कर अग्याज चोरो द्वारा 11 अगस्त 2021 को लगबग एक बजे कर ली गई जिसकी शिकायत पीड़ित द्वारा थाना भालू माडा में दर्ज कराई गई है गटना के संबन में रिटायर कॉलरी करमचारी निवासी पसला श्यामडाल ने बताया कि वो 11 अगस्त 2021 को भारती स्टेट बैंक जमुना कॉलरी से 20,000 निकाल कर जमुना कॉलरी बाजार इस्थित अनुबाव मेडिकल इस्टोर में दवा खरीदी करने के लिए पहुचा तो वाहन खड़ा कर दवा लेने गया था और पैसा उसके गाड़ी के डिग्गी में रखा हुआ था इसी बीच अग्यात चोरों ने गाड़ी के डिग्गी को तोड़ कर 20,000 की चोरी कर ली मामले की शिकायत थाना भालू माड़ा में पीड़े तो द्वारा दर्श कराई क्या लोग समाज नहीं पाते हैं न सार ब्यूरो रिपोर्ट नियूज अब भारत